हरे कृष्णा, राधे राधे। हमारे पास बहुत सारे प्रश्न आ रहे हैं कि सावन महीने में क्या करें, क्या ना करें, किस तरह करें। तो आज इस वीडियो में हम सावन महीने में क्या क्या करें के विषय पे चर्चा कर रहे हैं। देखो, हिंदू धर्म में सावन का महीना बहुत पवित्र माना जाता है। ये महीना भगवान शिव को समर्पित होता है, उनका प्रिय महीना होता है। पुराणों के अनुसार सावन महीने में ही समुद्र मंथन में जो जहर निकला था वो भगवान शिव ने पिया था, जिससे उन्हें बहुत गर्मी लगी और सभी देवताओं ने उनका अभिषेक किया। इसलिए इस माह में शिव आराधना करने से भोलेनाथ की विशेष कृपा मिलती है। सावन का महीना शिव जी के साथ साथ माता पार्वती को भी समर्पित है। इस महीने में जो भक्त सच्चे मन से शिव जी और माता पार्वती की पूजा करते हैं, उन्हें उनका आशीर्वाद और शुभ फल मिलता है। अब एक प्रश्न आता है कि सावन में हम क्या क्या कर सकते हैं। तो देखो, थोड़ा सा डिटेल बता रही हूं। हम सावन का व्रत कर सकते हैं। हम सावन में मतलब पूरे सावन के महीने का व्रत कर सकते हैं। इस व्रत में व्रती को एक समय शाम की पूजा के बाद खाना खाना होता है। खाना शुद्ध सात्विक आहार लेंगे बिना प्याज लहसुन का। इस व्रत में अन्न और नमक दिन में एक ही बार खाएंगे। जो पूरे महीने सावन का व्रत नहीं कर सकते वो सावन के सोमवार और कृष्ण पक्ष शिवरात्रि का व्रत जरूर करें। शिवरात्रि व्रत में फलाहार खाया जाता है। सोमवार व्रत के नियम साधक पर है। कई साधक मीठे व्रत करते हैं, कई एक समय मीठा अन्न वाला खाना खाते हैं, कई एक समय अन्न और नमक के नियम से सोमवार का व्रत करते हैं, कई फलाहार के साथ करते हैं। तो ये पूरी तरह से साधक की इच्छा है। अगर आपको सोमवार व्रत उठाने हैं, मतलब आप चाहते हो कि मैं 16 सोमवार का व्रत कर लूं या एक साल तक सोमवार के जो व्रत होते हैं वो कर लूं, तो वो सावन महीने से शुरू करें। चाहे आप 16 सोमवार करना चाहते हो या खुले सोमवार के व्रत करने चाहते हो, ठीक है। सभी भक्तों को पूरे महीने प्याज, लहसुन, नॉनवेज, शराब आदि का त्याग करना चाहिए। पूरे सावन के महीने भगवान शिव का अभिषेक करें। अभिषेक आप गंगा जल पंचामृत से कर सकते हो। पूरे सावन के महीने नियम से रोज भगवान शिव को बिल्व पत्र अर्पित करें। सिर्फ अर्पित ही ना करें, बिल्व वृक्ष भी लगाएं। ऐसा कहा जाता है कि जो भी व्यक्ति सोमवार के दिन, प्रदोष वाले दिन, शिवरात्रि को या श्रावण मास में किसी भी दिन अथवा शिव योग वाले दिन 5 या अधिक बिल्व वृक्षों का रोपण करता है, उसका नियमित पालन करता है, तो उस व्यक्ति को शिवलोक की प्राप्ति होती है। यदि इन वृक्षों को कोई भी मनुष्य शिव मंदिर में या मंदिर के पास लगाता है तो समझो उसको तो कोटि कोटि पुण्य का भागीदार होगा।
और उसे और उसके परिवार पर भगवान शिव की असीम अनुकंपा हमेशा मिलती रहेगी। जो पूरे सावन के महीने का व्रत करते हैं वे जमीन पर सोएंगे, ब्रह्मचार्य व्रत का पालन करेंगे। अगर पॉसिबल हो सकेगा तो पत्तल में भोजन करेंगे। अच्छा, इसके अलावा रोज नियम से श्रावण मास महत्तम को सुने। हमारे चैनल पर रोज नियम से एक अध्याय सुनाया जाएगा, जरूर सुने, ज्ञान तो बढ़ेगा ही, साथ ही शिव कृपा प्राप्त होगी। सावन की कहानी सुने, भजन कीर्तन करें। सोमवार को अगर व्रत ना कर पाओ तब भी शिव के विशेष दिन पर शिव जी की पूजा जरूर करना, katha सुनना, आरती करना। सोमवार व्रत कैसे करें, उसकी पूजा विधि, katha आदि की वीडियो चैनल पर ऑलरेडी है। अगर आपने अभी तक वो वीडियो नहीं देखी तो उस वीडियो का लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन में है, जरूर देखें। पूरे सावन मास मौन व्रत धारण करके रखें। मौन व्रत तीन तरह का होता है, पूरे दिन का, या सूर्योदय से लेकर सूर्य अस्त तक का, यानी दिन दिन के समय का, सूर्य अस्त से लेकर अगले दिन सूर्य उदय तक का मतलब रात का, या भोजन करते हुए मौन रहने का व्रत। मौन व्रत करना भी बहुत अच्छा होता है। पूरे महीने शांति का वातावरण रखें अपने आसपास, किसी से लड़ाई झगड़ा या बहस बिल्कुल ना करें। सावन के महीने में कभी भी नीला, काला, खाकी यानी जो नेवी ब्लू कलर होता है, भूरा रंग, इन कपड़ों को नहीं पहनना चाहिए। सावन के महीने में महामृत्युंजय मंत्र, शिव सहस्त्रनाम, रुद्राभिषेक, शिव महिमा स्तोत्र, शिव तांडव स्तोत्र, शिव चालीसा का पाठ करना बहुत लाभकारी होता है। रोज शिव की परिक्रमा का नियम ले सकते हैं। शिवलिंग की पूरी परिक्रमा नहीं की जाती है, आधी परिक्रमा की जाती है, इस बात को ध्यान रखना। रोज शिव मंदिर में दीपदान का नियम ले सकते हैं। सुबह अभिषेक करने के बाद दीप जरूर प्रज्वलित करें, शिव शंकर की आरती करें। इसी के साथ शाम को मंदिर में शिव पार्वती के पास या शिवलिंग के पास रोज दिया जगा कराओ, ये आप नियम ले सकते हो, बहुत बहुत अच्छा होता है। पूरे महीने का नियम निभाना बहुत फलकारी होता है। सावन महीने में हमें अपनी किसी प्रिय वस्तु का त्याग करना चाहिए, वो हमारे पास अनंत रूप में आती है। सावन में साग या शाक नहीं खाना चाहिए, इसका विशेष ध्यान रखना, और इसको हर कोई करेगा, चाहे वो व्रत कर रहा है नहीं कर रहा। सावन मास के प्रत्येक सोमवार को शिवलिंग पर कुछ विशेष वस्तुएं अर्पित की जाती हैं, जिसे शिव मुट्ठी कहते हैं, जिसमें प्रथम सोमवार को कच्चे चावल एक मुट्ठी, दूसरे सोमवार को सफेद तिल एक मुट्ठी, तीसरे सोमवार को खड़े मूंग एक मुट्ठी, चौथे सोमवार को जौ एक मुट्ठी, और यदि जिस मास में 5 सोमवार हो तो पांचवें सोमवार को सत्तू चढ़ाने जाते हैं। और यदि 5 सोमवार ना हो तो आखिरी सोमवार मतलब जो चौथा सोमवार होगा उस दिन 2 मुट्ठी भोग अर्पित करते हैं।
शास्त्रों और पुराणों में श्रावण सोमवार व्रत को अमोघ फलदायी कहा गया है। विवाहित महिलाओं को श्रावण सोमवार का व्रत करने से परिवार में खुशियां, समृद्धि, सम्मान मिलता है। जबकि अगर आदमी इस व्रत को करते हैं तो उन्हें अपने व्यवसाय में उन्नति मिलती है, काम धंधा बहुत अच्छा होता है, सफलता मिलती है, आर्थिक मजबूती मिलती है। अगर अविवाहित लड़कियां, कुंवारी लड़कियां ये व्रत करती हैं तो उन्हें उनका मनचाहा पति मिलता है, है ना, इच्छित वर मिलता है। शिव जी की पूजा करते समय आपकी भावना शुद्ध और सात्विक होनी चाहिए, जैसे भगवान शिव खुद है। इस तरह जीवन धन धान्य से भर जाता है। भगवान शिव सभी अनिष्टों को हर कर भक्तों के कष्टों को दूर करते हैं। अगर आपके लिए हर रोज शिव आराधना करना संभव ना हो तो सोमवार के दिन तो पूजा अर्चना जरूर करें। अब देखिए आपके पास कितने सारे ऑप्शन है। सबसे पहले ऑप्शन आया कि चातुर्य मास का व्रत कर लो 4 महीनों का, नहीं हो पाया तो हमने कहा ठीक है आप सावन का सिर्फ जो एक महीना है उसका व्रत कर लो। अगर वो भी नहीं हो पा रहा है तो कम से कम पूरे महीने की पूजा कर लो। अगर वो भी नहीं हो पा रहा है तो सावन के सोमवार के व्रत कर लो। अगर वो भी नहीं हो पा रहा है तो सावन के सोमवार की पूजा कर लो। मतलब भगवान ने हमें बहुत सारे ऑप्शंस दिए हैं, ये हमारे ऊपर है कि हम किस ऑप्शन को लेते हैं और अपने जीवन में कितनी सकारात्मकता को, कितनी पॉजिटिविटी को बढ़ाते हैं। याद रखना, श्रावण मास भगवान शिव का प्रिय मास है। इस मास में की गई भक्ति तुरंत फल देने वाली होती है। जैसे बोलते नहीं आजकल इंस्टेंट कॉफी होती है, ऐसे ही बड़ी जल्दी इसका रिजल्ट आपको मिलता है। चातुर्य मास में भगवान विष्णु शयन करते हैं और भगवान शिव पर पृथ्वी का भार आ जाता है। आपको रोज श्रावण मास महत्तम की कथा मिलेगी, उसको जरूर सुनिएगा। इससे ज्ञान तो बढ़ता ही है, साथ ही भगवान शिव स्वयं साधक की रक्षा करते हैं, उनके मन की इच्छा को पूरी करते हैं, उनके संचित पापों का नाश होता है। मैं उम्मीद करती हूँ इस वीडियो में दी गई जानकारी आपके लिए उपयोगी होगी। इससे रिलेटेड अगर आपके पास कोई भी कमेंट्स या सजेशन हो तो प्लीज हमें लिखिए। ज्ञान बांटने से बढ़ता है, इसलिए इस वीडियो को ज्यादा से ज्यादा शेयर करें। अधिक जानकारी के लिए आप हमें फेसबुक और इंस्टाग्राम पर भी जरूर फॉलो करें। Please like, share and subscribe. Thank you. Hare Krishna.